नमस्ते विद्धार्तियों आज हम हिंदी बाल भार्पती का घटक तीन काकी इस गध्य का अध्यन करेंगे। गध्य के लेखक है सिया रामशरन घुप्तजी। जन अट्रासो पंच्यानबे चीर गाउं उत्तर प्रदेश। म्रत्यों पंच्य सो त्रेसर रचनाय मौरी वीचे बापू अम्रत्पत्र काव्य तुतिया गोध। अंतिम आकांशा मौरी उपन्यास मानूशी कहाने संग्र परिचे आपका वैतिक तता साहतिक प्रूप गांधिवादी विचाधारासे प्रभ। प्रभावित रहा है प्रस्तूत मनुवैज्यानिक कहानी में कताकार ने अबोध बालक के जीवन की करून गटना एवं बाल सुलपकलपना को साकार किया है परिचे सिया राम शरण गुपत जी ने इत में आत्मिया संबंदो और मदुस्निया का बहुत बड़ा आदार निकटता है अईसा कहा है निकटता से किसी के आंतरिक एवं भाय जीवन का पोध सरलता से पूझाता है श्यामू अपनी मा को काकी कहकर पुलाता था मा से अधिक निकटता बच्चों की और किसी से नहीं हो सकती प्रस्तूत कहानी एक मनुवैज्यानिक कहानी है इस कहानी में कताकार ने बालक के जीवन की करून घटना तथा उसकी बालपन साकार किया है चलो हम अब आगे बढ़ेंगे उस दिन बड़े सबीरे जब शैमू की नीन खुली तब उसने देखा घर भर में कुहराम मचा हुआ है उसकी काकी उमा नीचे से उपर तक एक कपड़ा ओड़े हुए कंबल पर भूमी शयन कर रही है और घर के सब लोग उसे घेर कर बड़े करून स्वर में विलाप कर रहे है ले जाने के लिए उठाने लगे शैमू ने बड़ा उपद्रव मचाया लोगों के हाथों से छुपन पर जा गीरा बोला काकी यह है इसे इस तरह उठा कर कहा लिये जा रहे मैं इसे न ले जाने दूँगा वह अपनी मा को काकी कहा करता था लोगों ने बड़ी कठनाई से उसे हटाया काकी के अगनी संसकार में भी वह न जा सका एक दासी राम राम करके उक्ते घर पर ही संबाले रहे यदपी गुद्धिमान गुरुजनों ने उसे विश्वास दिलाया कि उसकी काकी उसकी मामा के आ गई है परन्तु असत्य के वातावरन में सत्य बहुत समय तक छिपाना रह सका आसपास के अबोध बालकों के मुह से ही वा प्रकट हो गया यह बात उससे छिपी न रह सकी कि काकी और कही नहीं उपर राम के आ गई है काकी के लिए कई दिन लगातार रोते रोते उसका रुदन तो धीरे धीरे शान्त हो गया शोक शान्त न हो सका शाके अनंतर एक दो दिन में ही पृत्वी के उपर का पानी अगोचर हो जाता है परन्तु भीतर उसकी आधरता जैसे बहुत दिन तक बनी रहती है वैसे ही उसके अंतरस्पल में शोक जाकर बस था वह प्राया अकेला बैठा बैठा शुन्ने मन से आखाश की और ताका करता एक दिन उसने उपर एक पतंग उर्टी देखी न जाने क्या एकदम खिलू था पीता के पास जाकर बोला काका मुझे एक पतंग मंगा दो अभी मंगा दो पत्नी की मृत्यू के बाद से विश्वेश्वर बहुत अन्मने से रहते थी अच्छा मंगा दोंगा का करवे उदाज भाव से और कहीं चले गए शामू पतंग के लिए बहुत उतकंठित था वह अपनी इच्छा किसी तरह ना रोग सका एक जगा खुंटी पर विश्वेश्वर का कोड टंगा था शामू ने इधर उदर देखकर उसके पास एक स्टूल सरकार कर रखा और उपर चटकर कोड की जेवे टटूली एक चवन्नी पाकर असे भाग गया किया का लड़का भोला शामू का समवयस कत्साती था चुप चाप एक पतंग और दोर मंगा दो देखो खुब अकेले में लाना कोई जान न पाए पतंग आई एक अंधेरे घर में उसमें दोर बांदी जाने लगी शामू ने धीरे से कहा भोला किसी से न कहो तो एक बात कहू भूला ने सीर हिला कर कहा नहीं किसी से न कहूंगा शामू ने रहस्य खुला कहा मैं यह पतंग उपर राम के यहां भेजूंगा उसको पकड़ कर काकी नीचे उतरेंगी मैं लिखना नहीं जानता नहीं तो इस पर उसका नाम लिख देता भूला शामू से अधिक समझदार था उसने कहा बात तो तुमने बड़ी अच्छी सोची परन्तु एक कटेनाई है यह दोर पत्य है इसे पकड़ कर काकी उतर नहीं सकती इसके टूर डर है पतंग में मूटी रसी हो तो सब ठी हो चाए शामू कंबीर हो गया मतलब यह बाकरो सुझाई गये परन्तु कटेनाई यह थी कि मूटी रसी कैसे मंगाई जाए पास में दाम नहीं तो आदमी उसकी काकी को दया मया के जला आए है बे उसे इस काम के लिए कुछ देंगी नहीं उस दिन शामू को चिंता के मारे बड़ी राट तक नींद नहीं आई पहले दिन की ही तब किप से दूसरे दिन फिर उसने पिता के कोड से एक रुपएया निकाला उसे ले जाकर भोला कुदिया और भोला देख भोला किसी को मालूम नहोने पार अच्छी अच्छी दो रसिया मंगा दे एक रोसी ठसी छोटी जवाहिर भईया से मैं एक कागज पर काखी लिखवा लूँगा नाम लिखा रहेंगा तो पतंग ठिक मी के पास बहुत चाहेंगी दो गंटे बाद प्रफुल्ल मन से शामू और भोला अंदेरी कोटरी में बैठे हुए पतंग में रसि बाद रहे थे अकस्मात उग्र रुपधारन की ये विश्वर शुप कारिय में विग्न की तरह वहा आ पहुचे दोनों को धमका कर वे बोले तुमने हमारे कोट से रुपईया निकाला है भोला सक पकाक कर एक ही डाट में मुखभीर हो गया वह बोला शामू भाईया ने रसि और पतंग मंगाने के लिए निकाला था विश्वर ने शुप को दो तमाचे जड़कर का चोरी सिक कर जेल जाएंगे चा तुझे आज अच्छी तरह समझाता हूँ कगई तमाचे चड़े और कान मलने के बाद पतंग फाल डाली अब रसियों की ओर देखकर उनुने पुछा ये किसने मंगवाई ये किसने मंगाई भोला ने कहा इन्नोंने मंगाई थी ये कहते थे इससे पतंग तानकर काकी को राम के यहाँ से नीचे उतारेंगे विश्विश हत बुद्धी होकर वही खड़े रह गए उन्होंने फटी हुई पतंग उठा कर देखी उस पर चिपके हुए कागज पर लिखा था काकी इस प्रकार इस कहाने के द्वारा कताकार ने बालक के चीवन की करून घटना तथा उसकी बाल सुलब कलपना को साकार किया है शब्दाट कुहराम कुलाहल शूर प्रफुल्ल प्रसन विलाप रोना अगोचर अद्रश्य कंठित चिक्यासु मुकबीर खबरी अकस्मार अचाना सपकाकर अच्दी मारी गई हो रहस भेद धन्यवाद लाइक, सब्सक्राइब, शेर चरूर कीजी